सब्सक्राइब करें निफ्टी अनलीस फ्रॉम ट्रेडिंग फैप डॉट इन आज 27 अगस 2020 थर्ज्ड है सुबह के 8 बच के रहे 17 मिनिट हो रहे आज मंतली एक्सपाइरी का दिन है इंडेक्सेस का भी और स्टॉक्स का भी तो काफी ओलटाइब मार्केट हो सकता है लोग ज्यादा कर रोल ओवर करते हैं पोजिशन्स और स्क्वेर आफ भी करते हैं तो काफी ओलटाइलिटी देखने को मिल सकती है तो फ्रेश आज एक्सप पहले कल के अनलीसिस का है क्विक्ली रिव्यू करते हैं यह कल का पिक्चर है अनी 26 अगस्ट अफ्टर मार्केट आर से पिक्चर लिया हुआ है कल का वीडियो अगर आपको देखना है तो उपर यहाँ बटन में आपको इसकी लिंक मेल जाएगी तो कल के प्लान के प्लान के तूर्ट साउथ की तरफ है और कंटिन्यूज यहाँ पर यह जो हंड्रेड यह में का यह जो ग्रेला इने एक्जेक्ट इसी लेवल के पास यह सपोर्ट टेस्ट कर रहा था फोर अटेंप्ट इसने लगा है इसको ब्रेक करने के लिए पेनेट्रेट होते रहा है और देखा यहाँ पर जबर्दस सपोर्ट बन रहा है तो उपर अपर मैंड यानि एक्जेक्ट हमारा ब्रेकाउट लेवल के पास यहाँ पर अपर बैंड बन रहा था इस लेवल को भी इसने काफी देर पेनेट्रेट किया और जैसे एक्जेक्ट यह सस्टेन हुआ इसके उ रहा हुए लेवन तौजन टूफिटी का यहाँ पर प्रॉफिट बन सकता था तो यह था कल के आनालीसिस का एक क्विक्ली अग्लोबल मार्केट के आला देख लेते हैं कल अमेरी की बाजार देखे नास्डैक तो रिकॉर्ड हाय किस तरो पर यह पंद हुआ वन नाइंटी पॉइंट के बड़त दिखने को मिले हैं यूरोपियन मार्केट भी देखे तो लगबख सभी लाल निया हरे निशान में कल ट्रेड कर रहे थे हैं और एशिया ही बाजार जब आज ओपन हो चुके तो हल्का सा दबाव दिखने को मिल रहा है इस जीएक्स निफ्टी मामुल के बड़त के साथ ट्रेड कर रहा है जेपनी इंडेक्स एक सुचार पॉइंट की गिरावट दिखा रहा है डाव फिचर देखे तो सेवेंटी पॉइंट की गिरावट के साथ इस से मैंट्रेल कर रहा है तो औरहाल ग्लोबल मार्केट से फिलाल अभी थोड़े से कम जोरी क कर रहे है यह जो इस दो दिन बाकि तो इसके उपर अगर सस्टेन होता है तो इसके उपर अगर यह संवर करते हुए दिखाई जे सकते आप हमें ने हाइज create होते हुए दिखाई दे सकते है तो weekly chat में यहाँ पर breakout है March के bearish candle का breakout है यहाँ पर मिल सकता है अभी दो दिन बागी है month खतम होने के लिए weekly chat में देखे तो यहाँ पर एक golden crossover बन सकता है यानि बन सकता है probabilities है ऐसा ही होगा यह का नहीं जा सकता है लेकिन अगर golden crossover बनता है यानि at a time सभी एक दूसरे को cross करते है यह short term long term और mid term moving average और उसके बाद ऐसा setup बनता है 20, 50, 100 यानि upside यह जो ascending order से ऐसे structure यहाँ पर अगर फिर से बनता है तो nifty index में और तेजी यहाँ से देखने को मिल सकती है golden crossover यहाँ पर weekly chart में बन सकता है monthly chart देखा weekly chart देखा daily chart में चलते है daily chart में जैसे कि हमने यहाँ पर यह w pattern को identify किया था rising bottoms भी इसे कहते है यह एक है past में भी अगर आपको देखना है rising bottoms बनने के बाद उपर price action में क्या हुआ था तो आप इसको ऐसे इस तरह से identify कर सकते है rising bottoms डब्ली बैटन इसे कहा जा सकता है तो उपर यहाँ पर जीसे यह pattern बनता है तो उपर भी price action में हमें यहाँ से upside move आते हुए दिखाई दे सकती है यह देखे यहाँ पर और अभी कल इसने इसके neckline का भी यहाँ पर breakout डे दिया है तो अभी अगर आज expiry का दिन है काफी position शुरूर हो सकते है कोई close कर सकता है तो यहाँ पर एक profit booking या फिर correction हमें देखने को मिल सकता है उसके बाद है अगर यह 11,550 को अगर यह break कर देता है इसके ऊपर sustain करने लगता है तो हमें 11,600-700 के levels nifty index में आते हुए दिखाई दे सकते है तो यह daily और weekly chat का scenario चलते है 60 minute की चाट में intraday levels को identify करेंगे quickly निफ्टी इंडेक्स अभी कल का अगर हाइ ब्रेक करता है कल एक जबर्दा subside move आया था लास्ट आर्स में तो 11,562 के उपर अगर sustain करता है तो ही intraday के लिए हम यहाँ पर पोजिशन मना सकते है और तभी हमारा एक चोटा सा quickly first target होगा 11,576 यह हमारा first target होगा और second target होगा 11,586 यह हमारा second target होगा और nifty index अगर यह pivot point का यह जो लेवल है 11,524 इसको अगर ब्रेक करता है towards south की तरफ तो ही intraday के लिए हम यहाँ पर short position मना सकते है आप क्योंकि देख सकते है दो दिन पहले यहाँ पर gap up जब open हुआ था तो exact इसी लेवल के पास इसने resistance फेस करके फिर से एक बार towards north के south की तरफ यह movement दिखा रहा था तो यहाँ पर जब resistance फेस कर रहा था past में हो सकता है यहाँ पर support फेस करें तो अगर यह support break होता है तो ही intraday के लिए हम यहाँ पर short position मना सकते है और तभी हमारा quickly first target होगा 11,512 यह हमारा first target होगा और second target होगा 11,498 यह हमारा second target होगा तो यह है आज के लिए यह intraday levels अगर आपको यह video analysis अच्छा लगा तो like, share, comment ज़रूर करें और subscribe करना ना भूलें, so thank you very much and happy trading अगर आप इन तीनों में से कोई एक प्रेडिंग अकाउंट हमारे partner referral ID के अंडर अगर अगर आप ओपन करते है तो आपको हमारी जो intraday premium membership है वो आपको absolutely free में मिल सकती है उसके लिए आपको करना क्या है just apply here के उपर click करना है तो जैसे यह web page open होगा तो आपके यहापर details आप आपको इंटर करने है तो online process शुरू हो जाएगी एक दिम में account open हो सकता है अगर आपके documents ready है तो account open होने के बाद आपका जो client ID है वो आपको हमें इस number पे call करके confirm करना है ताकि हम आपको intraday premium membership में add कर सके तो यह चोटा intro था trading fab के बारे में